साथियों, साथियों जैसा आपको विदिप था, कल शाम को ही आप सब को आपके मुबाइल पर मेसेज चला गया था कि कमीटी की हमारी एक्जक्रिटिव कमीटी की रास्ट्रे कारेकारनी की बैठक हत्म होने के बाद हम आपके साथ सम्भाद करेंगे मूलता ये राश्चोय कारेकारणी जिसमें आपने देखा कि तमाम हमारे डेलिगेट्स पूरे देश से आये हुए थे अलग-अलग राजियों से आये थे उन्होंने अपनी बाते रखी तीन महतोपुन प्रस्ताओ जिसका बहुत महतो है आज के दिन में जब देश को एक अंधे गुवे में ले जाया जा रहा है ले जाया जा चुका है विदेश नीती जहां ढुलमुल रवाया है और आर्थिक प्रस्ताओ जहां सरकार के पास न कोई सोच है न समझ है न कोई ब्लूप्रिंट इन तीनों के दे नज़र रास्ट्वे जनता दल ने हमारे अलग अलग सही योगियों ने अपनी बाते रखे जो दल की बाते थे उस पर फिर प्रस्ताओं के समर्थन में लोग आए और एक विशद चर्चा मैं समझता हूं कि कल उसका कलमेनेशन होगा जब हम कर ओपन अधिवेशन में ख लालू जी हमारे रास्ट्वियर देक्च और और तेजस्वी जी हमारे डेपटी सियम तीनों के भाशन का लबो लुबाब आशय ये था कि देश की अवस्था बहुत गंभीर है इतनी गंभीर है जिसका मैं समझता हूं कि सिर्फ जिक्र कर देने से बात नहीं बने हैं कि बात करो तो बुल्डेजर पर बहस ले जाएंगे हिजाब पर बहस ले जाएंगे जहां सामाजिक सौहर्थ को बल्वती करने की इच्छा शक्ति होनी चाहिए थी वहां पर हिंदू-मुसल्मान कर रहा हूं तो इस देश को आजादी के 75 में वर्ष एक नए दिशा की आव ने किया है और उसके बाद इस बयार को पूरे देश में ले जाना है विपक्ष साथ बैठेगा बाचीत होगी एक प्रगतशील दस्तावे जाएगा बेरोजगारी के खिलाफ महंगाई के खिलाफ सामाजिक सौहर्थ के पक्ष में ताकि आजादी के 75 वर्ष में हमारे जो प बात रखी और मैं समझता हूँ कि जो बयार जैसा मैंने कहा कि बिहार से शुरू हुआ उसकी शुरुवात हो चुकी है देश के अलग अलग हिस्सों में साथ बैठने की कवायत शुरू हो गई है और एक बार साथ बैठेंगे बहतर विकल्प निकलेगा और वो विकल्प आत मुखदता की राजनीत का हमने आठ वर्शों में देखा है कि आत्म केंदृत राजनीत में हमारे महत्वपुन चीज़ों का अवसान कर दिया है उसको खत्न करकाEM के रख गया है यह हमारे आशे यही था अब अगर आपके कुछ सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं जगता बाबू फिजिकली यहां आए या ना आए अभी वावक हैं हमारे तमाम साथियों हमारे राष्ट्रिय अध्यक्ष के साथ अन्यों नाश्रे संबंद हैं उनकी आज की गहर मौजुद्गी उनकी हमेशा की मौजुद्गी पर सवाल नहीं करी कर सकते यह सबस्ट मानिये उनके उनकी गर्माहट सब निरनय उनके साथ मिल बैठकर के लिया है और तेजस्वी जी का एक बहुत ही विलग उनके साथ रिष्टा है आज वो कतिपाय कारणों से अगर ना आए आपको मैं लिख के देता हूं वो हमारे बीच थे हमारे बीच हैं और हमारे बीच रहेंगे इतने कहने के बाद भी आपका सवाल मेरी तु समझ में नहीं आया सबसे बली बात है कि CBI की चार्शीट इसको क्यों कह करके आप लोग भी खराब करते हैं ये तो बीजेपी की चार्शीट है और वो इसलिए है कि आपके नक्षे कदम पर हम चलना नहीं चाहते हैं हम इस देश के नक्षे को नहीं चोड़ेंगे आपके नक्षे कदम पर नहीं चलना चाहते हैं तो बंद केस को आप खुलवाते हैं और एक फिक्टीसियस अपनी मर्जी से आप पातर गढ़ते हैं और पातर गढ़ने के बाद आप चार्जशीट करते हैं, ये चार्जशीट तो अपने आप में एक उदाहरन है, हम चार्जश करते हैं बीज़ेपी को, आपने इन संस्थाओं को, खत्म करके रख दिया है, इनके चरितर को खत्म कर दिया है, लेकिन याद रहे, सत्ता में कोई अमरित पी के नहीं आ पहली बात तो यह जान लीजिए कि अपोजीशन के संदर में चाहे हमारे राश्री अदेक्स लालू जी हो शरत जी हो तेजस्वी जी सबसे पहली बात उन्होंने क्या कहीं जो आखडी भी है साथ बैठेंगे मुद्दों पर बातचीत होगी मोदी जी का विकल्प मुद्दा ह है व्यक्ति का विकल्प अगर व्यक्ति करते हैं तो हम शैंपू नहीं करीद रहे हैं कि यह शैंपू नहीं चलेगा यह शैंपू चलेगा ना जिमाक्रसी सामुहिक्ता की चीज है लोकतंत्र में जब सामुहिक्ता का खात्मा होता है न तो नरेंदर मोदी पैदा होते हैं क् साथ लाने के लिए स्ट्राटिजी क्या डिसक्रश हुई, साथ लाने के स्ट्राटिजी तो सीधी सी है ना, शुरूआत हो चुकी है, आप लोग को नजर आ रहा है, इसलिए आप प्रश्ण भी कर रहे हैं और मुझको लगता है कि बीजेपी सबसे ज़ादा परेशान है, क्यो कि जाती बेवस्था को और एक खास किस्म के मनुवाद को पनपार है उनकी जुबान से आश्चर लगता है आप अपने आरेसेस का इस्ट्रक्चर देख लिजे ना वहां कितनी तामाद तब्दीलियां की हैं वहां कौन सा सामाजिक निया है वहां कौन सा संविधान का प्रतिने दित्व है और अभी तो हमारे रास्ट्य अद्यक्ष ने कहा गोलवलकर जी की किताब से कोट करके बंच आप थॉट् अमबेदकर पर माल्यार पर्ण कर सकते हैं अमबेदकर को आत्म साथ करने की आप में च्छमता नहीं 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 देखिए जातिकत तो जंगना तो बिहार में होने वाली है आप सब को पता है संभवता महीने दो महीने में हम शुरू कर रहे हैं और वो देश के लिए नजीर होगा नंबर एक नंबर दो जो हमारे रास्ट्य अद्यक जी ने कहा हम सब साथा है ना क्यों जरूरत थी साथाने की या तो चुपचा बैठके लोकतंत्र का खात्मा देखते संभिधान का खात्मा देखते या आवाज उठाते और मैं फिर से एक बात दोहरा रहा हूं कि जो लोग कहते ने कि विकल्प कैसे होता है 2004 में कौन सा चेहरा था शाइनिंग इंडिया गिर गया ना शाइनिंग इंडिया गिर गया तो आपको बता रहा हूं 24 में जो यह इन्होंने दो सीट से 303 सीट की यात्रा किया ना उसका रिवर्स शुरू हो जाएगा सर थोड़ा सा लालू जी के वाशन के थोड़े सा और आप प्रकाई चाल सकते हैं कि क्या क्या और पॉइंट उन्होंने रेज किया क्या इंकॉर्टन देखिए तीन महत्पुन बुंदू थे एक तो उन्होंने अपने सामाजी की निया कहते है आसका जिक्र किया दूसरा उन जाने का काम किया जाए हर व्यक्ति अलग अलग समुदाय की लोगों को जोड़े और आगे बढ़े यह मैसेज और यह तीनों मैसेज मैं समझता हूँ भाजपा के खात्मे की अबारत लिग देगा अफिरी सवाल है क्या तेजस्वी जी को राश्वी कारिकारी अध्यक्ष ब यह सीधी सी चीज है कि राश्ट्री अध्यक्ष लालू प्रसाद जी बारहमी बार निर्वाचित हुए कल उनको प्रमान पत्र मिलेगा और लालू जी से लेकर के जहां हमारे साथी लोग अब दुबारी सिदी की साहब हो जै प्रकास जी हो फैजल साहब हो निरंतरता है ला हर एक व्यक्ति हर एक व्यक्ति बीस नए व्यक्ति को जोड़ा मुद्दों को गाउं गाउं तक ले जाए और यह तै करें इनकी जो जूट की इमारत है ना धार दहा के गिर जाए उसका सिर्फ एक ही उन्होंने जो मंत्र दिया गाउं जाओ चौपाल लगाओ बात करिये औ और एक दूसरे के पर भरोसा करते हुए आगे बढ़िए यह देखिए अभी तक मैंने राजनीत में मैं हूँ जोतिस सास्तर का मैंने अधियन नहीं किया यह काम मैं मेडिया के लिए चोड़ता हूँ तैंक यू सो माच नमस्कार